ये windfall tax क्या होता है, क्योंकि आप देखते हैं कि ये हमेशा चर्चा में बना रहता है, तो आज हम लोग इसके बारे में एक विस्तार से चर्चा करेंगे। और आप सभी जानते हैं कि इस तरह के टॉपिक से आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और अगर आप लोग इंसान के रूप में जन्म लिया हुआ है तो मुझे लगता है कि इस तरह की जानकारी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। यही तो एक पढ़े लिखे जागरूक इंसान की पहचान होती है। windfall tax, तो भारत के अलावा आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि कई और देश भी इस तरह के टैक्स को देखते हैं। अलावा यूनाइटेड किंगडम, इटली और जर्मनी सहित कई देशों से पह, ने पहले ही ऊर्जा कंपनियों के सुपर नॉर्मल प्रॉफिट पर अप्रत्याशित लाभ कर यानी कि windfall profit tax लगा दिया है, या करने का, ऐसा करने का विचार भी करती रहती हैं ये कंपनियां। अगर हम लोग windfall tax की बात करें तो windfall tax किसी विशेष कंपनी या उद्योग को हुए अप्रत्याशित बड़े मुनाफे पर लगाई गई उच्च कर दर होती है, टैक्स की दर होती है। मान लीजिए कि आप लोगों ने एक कंपनी बनाई हुई है, उस कंपनी में अप्रत्याशित मुनाफा हो रहा है, लाभ हो रहा है, तो उस पर आप देखेंगे सरकार चाहे तो windfall tax लगा सकती है। उदाहरण के लिए रूस यूक्रेन संघर्ष के परिणाम स्वरूप ऊर्जा मूल्य वृद्धि, और ये ऐसे लाभ होते हैं जिन्हें फार्म द्वारा किसी सक्रिय निवेश रणनीति या व्यवसाय के विस्तार के लिए जिम्मेदार नहीं ठहराया जा सकता है। अप्रत्याशित लाभ को बिना किसी अतिरिक्त प्रयास या व्यय के आय में अनर्जित और अप्रत्याशित लाभ के रूप में परिभाषित किया गया है। और सरकारें आमतौर पर इस तरह तरह के मुनाफे पर कर की सामान्य दरों के ऊपर पूर्वव्यापी रूप में रूप से एक मुश्त कर लगाती हैं, जिसे windfall tax कहा जाता है, windfall tax कहा जाता है। और एक क्षेत्र जहां इस तरह के करों पर नियमित रूप से चर्चा की जाती है वह है तेल बाजार, जहां कीमतों में उतार चढ़ाव ने से उद्योग को अस्थिर या अनिश्चित लाभ होता है। आपने देखा है क्या कि एक समय ऐसा था कि कच्चे तेल के दाम बहुत नीचे गिर गए थे, हमारे देश की कंपनियां बहुत प्रॉफिट में थी, तब उस समय भी windfall tax चर्चा में था, उस समय भी लगाया गया था। इसके औचित्य की अगर हम लोग बात करें तो अप्रत्याशित लाभ के पुनर्वितरण सहित कई कारणों से दुनिया भर की सरकारों द्वारा windfall tax को पेश किया गया। और जब उपभोक्ता वस्तुओं की उच्च कीमतों से उत्पादकों को लाभ होता है, साथ ही सरकार को भी सामाजिक कल्याण योजनाओं के लिए वित्त पोषण हेतु राजस्व की प्राप्ति होती है। कोरोना महामारी चल रही थी, आपने देखा है कि तेल के दाम गिर रहे थे अंतर्राष्ट्रीय बाजार में, लेकिन आपने देखा होगा भारत में कोई फर्क नहीं पड़ा था, भारत में बढ़ ही रहे थे। क्यों? क्योंकि आप देखिए इस तरह का इनडायरेक्ट टैक्स ही लगा दिया जाता है।
और इस तरह के तेल हो, कच्चा तेल हो, या आप देखिए कि आपका पेट्रोल, डीजल, गैस, इन पर बहुत हाई टैक्स होता है और इस टैक्स से ही आपकी सरकारें चलती हैं। और आप देखते हैं जो कल्याणकारी योजनाएँ रहती हैं वो भी चलती हैं। देशों द्वारा windfall tax लगाने के कारण क्या होते हैं, इन कारणों को भी याद रखिएगा। पिछले वर्ष के अंत से और चालू वर्ष की पहली दो तिमाही में तेल, गैस और कोयले की कीमतों में तेजी से वृद्धि देखी गई। हालाँकि हाल ही में इनमें कमी आई थी। यह वृद्धि कारकों के संयोजन से उत्पन्न हुई, जिसमें कोविड नाइन्टीन का सामना करने हेतु आर्थिक सुधार के दौरान ऊर्जा की मांग और आपूर्ति के बीच असंतुलन जैसे कारक शामिल थे, जो यूक्रेन रूस युद्ध के कारण और अधिक बढ़ गए हैं। रूस यूक्रेन संघर्ष के परिणाम स्वरूप महामारी से उबरने और आपूर्ति के मुद्दे में ने ऊर्जा की मांग को बढ़ा दिया है, जिससे वैश्विक कीमतें बढ़ गई हैं। बढ़ती कीमतों का अर्थ ऊर्जा कंपनियों के लिए भारी और रिकॉर्ड मुनाफा था, जिसका कारण बड़ी छोटी अर्थव्यवस्थाओं में घरेलू बिलों हेतु बड़े गैस और बिजली के बिल थे। यह कर ऐसे समय में लगाया गया था जब रिफाइनरों ने यूरोप जैसे घाटे में फंसे देशों को ईंधन निर्यात बढ़ाकर बड़ा लाभ कमाया और जिसे अब रूस से तेल आयात करना का बहिष्कार किया है। राष्ट्र यूएन यूनाइटेड नेशंस के प्रमुखों ने सभी सरकारों से इस अत्यधिक मुनाफे पर कर लगाने का आग्रह किया था और इस कठिन समय में सबसे कमजोर लोगों का समर्थन करने के लिए धन का उपयोग करने को भी कहा था। यूएन संयुक्त राष्ट्र, आप सभी जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय एजेंसी है और संगठन है। इस तरह के संगठनों के बारे में भी आप लोग याद रखा करिएगा, इनसे आपकी परीक्षा में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर चाहे आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हो या वनडे एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। इसकी स्थापना 24 अक्टूबर 1945 में हुई थी। न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिलेगा। अप्रत्याशित करों को लागू करने की आह्वान को आईएमएफ जैसे संगठनों में भी समर्थन मिला है और जिसने इस प्रकार के करों को आरोपित करने के विषय तरीकों का पर एक परामर्श पत्र जारी किया है। अच्छी बात है, कर लगाइए, आपके पास जो पैसा है वो गरीब हैं, जो पिछड़े हुए हैं, उनके लिए आप खर्च करिए, कल्याणकारी योजनाएँ बनाइए, इसमें दोहरा क्या है। और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की बात हो रही है, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा को मुद्रा कोष, इसकी स्थापना आप देखेंगे 27 दिसंबर 1945 में हुई थी। वॉशिंगटन डीसी यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है और इसका उद्देश्य स्थापना की अंतर्राष्ट्रीय मौद्रिक सहयोग को बढ़ावा देना, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को सुगम बनाना, स्थायी आर्थिक विकास को बढ़ावा देना, भुगतान संतुलन की कठिनाइयों का सामना करने वाले सदस्यों को संसाधन उपलब्ध कराना इसका उद्देश्य है आईएमएफ का। windfall tax से संबंधित मुद्दे, तो बाजार में अनिश्चितता, कर व्यवस्था में निश्चितता और निश्चितता और स्थिरता होने पर कंपनियाँ किसी क्षेत्र में निवेश करने में विश्वास रखती हैं, क्योंकि अप्रत्याशित कर पूर्वव्यापी रूप में लगाए जाते हैं और प्राय अप्रत्याशित घटनाओं से प्रभावित होते हैं। ये भविष्य के करों के बारे में बाजार में अनिश्चितता पैदा कर सकते हैं। प्रकृति में लोक लुभावन, ऐसा माना जाता है कि इस तरह के कर अल्पावधि में लोक लुभावन और राजनीतिक रूप से उपयुक्त होते हैं। भविष्य में, भविष्य के निवेश में कमी, एक अस्थायी अप्रत्याशित लाभ कर का परिचय भविष्य के निवेश को कम करता है, क्योंकि संभावित निवेशक निवेश निर्णय लेते संभावित संभावित करों की संभावना का आकलन भी करने लगता है कि आप कहीं जा रहे हैं, निवेश कर रहे हैं, तो आप ये भी सोचेंगे कि अच्छा इस तरह का हमारे ऊपर टैक्स भी लगाया जा सकता है। यह कीमतों में वृद्धि वृद्धि में से एक तरफा लाभ में वृद्धि होती है तो इसे वास्तविक रूप से अप्रत्याशित कहा जा सकता है। लेकिन यह तर्क दिया जा सकता है कि ये ऐसे लाभ हैं जिन्हें कंपनियों ने अंतिम उपयोगकर्ता को अंतिम उत्पाद प्रदान करने के क्रम में जोखिम लेने वाले उद्योगों के उद्योगों के लिए एक पुरस्कार के रूप में अर्जित किया है। और इसमें आप देखेंगे कि यह परिभाषित नहीं है कि यह कर किस पर लगाया जाना चाहिए और उच्च मूल्य वाली बिक्री या छोटी कंपनियों के व्यापार के लिए जिम्मेदार बड़ी कंपनियाँ यह सवाल उठाती हैं कि क्या एक निश्चित सीमा से नीचे के राजस्व का या लाभ वाले उत्पाद उत्पादकों को छूट दी जानी चाहिए या नहीं दी जानी चाहिए। तो एक शॉर्ट कहानी आप लोग कहिए windfall tax की है। ठीक है, और बताइए किसी टॉपिक के बारे में बात करनी हो, आपके जानने की दिलचस्पी हो तो आप उसका नाम बता सकते हैं नीचे।